नमस्कार साथियों, आज हम आपके सामने एक नए टॉपिक पे बात करने वाले हैं और नया टॉपिक जो होगा वो आज 25 तारीख के डेट में सोशल मीडिया पर, सोशल मीडिया, मीडिया हाउसेस और हर जगह चर्चा में रहा और ये चर्चा सोशल मीडिया संबंधित है और कहा जा सकता है कि यह चीजें आपको भी समझने की आवश्यकता है और आप भी इस चीज को समझिए। और कहा जा सकता है कि पहले के समय में जो फर्जीवाड़ा वगैरह चाहे जो भी चीज हुआ करता था वह कुछ दूसरे तरीके से हुआ करता था। आजकल के समय में फर्जीफिकेशन या फर्जीवाड़ा करने की जो तरीका है या आपको आ, क्या बदनाम करने की स्थिति है, चाहे हर चीज वह कुछ दूसरे तरीके से हो रहा है। और आजकल सोशल मीडिया के माध्यम से ये सारी चीजें बहुत जोरों पर चल रही है। हम आपसे बता देना चाहते हैं कि जैसे कि आपसे एक उदाहरण हम बताना चाहते हैं कि एक उदाहरण, क्या आप कभी देखा है आपने कि जो Facebook Facebook जो यूज करते हैं, आपका जो डेटा हुआ है, डेटा क्या आप जो भी अपलोड करते हैं, जो, जो भी जानकारी आप शेयर करते हैं Facebook पर, ये Facebook आपकी जानकारी कहाँ रखता है? क्या आप जानते हैं कि Twitter कहाँ रखता है? क्या आप जानते हैं कि जो यूट्यूब पर आप वीडियो अपलोड करते हैं वो कहाँ रखता है? क्या आप जानते हैं कि आप गूगल संबंधित जो भी बातें, जो भी सर्च आप करते हैं, तो जो भी आप सर्च करते हैं सर्च इंजन में आप डिलीट भी कर देते हैं तो डिलीट नहीं होता। जो गूगल के सर्च इंजन में वो डिलीट आपका नहीं होता, वह आपका जो सर्च किया हुआ डेटा है वह गूगल कहाँ रखता है। हम आज इसी में बात करने वाले हैं। और बात करने से पहले, क्योंकि देखिए इस सारी कंपनियां जो भी हैं, हम Facebook की बात करें, गूगल की बात करें, Twitter की बात करें या इंस्टाग्राम की बात करें, जो भी इन सबों की बात करें, तो आपको बता देना चाहते कि सभी कंपनियां विदेशी कंपनी है। मैक्सिमम कंपनियां क्या है, हम ये कह सकते हैं कि अमेरिकी कंपनी है। और यह कंपनियां आपकी डेटा, आपकी डेटा जो भी, जैसे गूगल पर हम क्या करें, कोई भी चीज सर्च करें या हम Facebook पर अपना फोटो अपलोड करें या अपलोड करें, तो जो भी डेटा Facebook का अपडेट करते हैं हम, क्या आपने कभी देखा है कि जो Facebook पर अपडेट किया हुआ जो हमारा डेटा है वह किसी मेमोरी कार्ड, मोबाइल का मेमोरी कार्ड वगैरह में या इंटरनल स्टोरेज में कहीं हम सेव नहीं कर पाते उसको। वह Facebook पर आप बहुत लंबे समय का फोटो डाला हुआ, जो मतलब ये शेयर किया हुआ फोटो जो आपका है, वह लंबे समय तक मतलब वह लेकर के रख लिया कौन? Facebook. आप जब सर्च करें आपका फोटो आपको मिल जाता है, न कि आपके किसी स्टोरेज में रहता है। वह कहा जाता है कि Facebook चाहे जो भी कंपनियां है, जो भी सोशल मीडिया है, वह कह सकते हैं कि यह अपना एक स्टोरेज बनाया हुआ है और दुनिया के जो भी लोग उसका प्रयोग यूजेज करते हैं, जिस जो भी प्रयोग करते हैं, उनका डेटा अपने पास सुरक्षित रखता है। यह कहा जाता है कि इसका वह मिसयूज भी कर सकता है, जो चाहे वो कर सकता है। क्यों भाई? क्योंकि आपका डेटा वो सुरक्षित रख लिया। चलिए एक बात और आपको बताते हैं। देखिए दिक्कतें क्या है दुनिया के मैक्सिमम हम कह सकते हैं 135 करोड़ से ज्यादा भारत के लोग की बात करें, ज्यादा लोग हैं। मैक्सिमम लोग हम ये कह सकते हैं कि Facebook चलाते हैं। Facebook को हमने नाम लिया कि Facebook इकतालीस करोड़ के आसपास लोग चलाते हैं, लगभग इकतालीस करोड़ लोग Facebook चलाते हैं। आपको बता देना चाहते हैं कि हम लोग Facebook यूज कर रहे हैं, अपना फोटो अपडेट कर रहे हैं। कहा जाता है कि Facebook की बात करें या जो भी फर्जीवाड़ा की बात करें या जो भी किसी के साथ गलत करने की बात करें, जैसे सोशल मीडिया पे जो भी किसी के फोटो के साथ किसी अन्य का फोटो लगा देना, किसी अन्य क्राइम के साथ किसी अन्य को जोड़ देना, किसी अन्य फोटो के साथ किसी अन्य को दिखा देना, यह फर्जीफिकेशन खूब चल रहा है। और इसका लाभ आपका जो हम कह सकते हैं कि पड़ोसी देश पाकिस्तान ले सकता है, चाइना ले सकता है, अन्य भी जो देश चाहें वो ले सकते हैं कि आपके फोटो के साथ किसी आतंकवादी को दिखा दें, किसी ना किसी के माध्यम को दिखा दें। तो हमें कहना चाहते हैं कि आप सभी को नहीं दिखाएगा, दिखाया जाता उसी व्यक्ति का जिसका जिसका कुछ वजूद हो, कुछ महत्व हो। जैसे कि हम मानते हैं कि आप अपने आप को मान लीजिए कि सिंपल जीवन व्यतीत कर रहे हैं, अपना फोटो अपडेट कर रहे हैं, तो आपको जानने वाला कौन है? आपका भी डेटा सेव होता है। कोई बड़ा आदमी Facebook चलाता है, उसका भी डेटा सेव होता है। तो हम ये कह सकते हैं कि मान लीजिए कोई आईएएस अधिकारी है, वो अपना फोटो शेयर करता है, फोटो जब जब शेयर करेगा वो, और तो उसके फोटो को फर्जिफिकेशन तरीके से अन्य लोग उसको सेव करें और सेव कर लेंगे, आपका फोटो उसमें से डाउनलोड करेंगे या ले लेंगे, मतलब फोटो उसमें से ले करके और किसी अन्य सूचनाओं से या किसी अन्य हम कह सकते हैं कि घटनाओं से जोड़ करके और उसको वायरल किया जा सकता है। तो हम ये बताना चाहते हैं कि जो भी सोशल मीडिया है वह सुरक्षित नहीं है और आपसे हम अनुरोध करना चाहते हैं कि आप न तो आप अपना आधार कार्ड, बैंक पासबुक, ये सारी चीजें जो पैन कार्ड, ये सारी चीजों को शेयर Facebook पर, व्हाट्सएप पर, व्हाट्सएप की बात करें तो व्हाट्सएप की बात करें तो अभी एक सूचना बताते हैं उसके बारे में, Facebook, Twitter, इसके बारे में क्या इस पे शेयर ना करें। अब देखिए एक बात बताते हैं, क्या एक Facebook क्या व्हाट्सएप की एक विशेषता है। व्हाट्सएप जब आप शेयर करते हैं, व्हाट्सएप Facebook कंपनी का ही भाग है। कहा जाता है कि जब आप व्हाट्सएप पर देखिएगा आप इसको, जब व्हाट्सएप पर आप मैसेज सेंड करते हैं या फ़ोटो सेंड करते हैं एक मित्र से दूसरे मित्र की तरफ़, मतलब एक दूसरे से जब आप चैटिंग करते हैं तो लिखा होता है, ऊपर लिखा होता है कि एंड टू एंड इनक्रिप्टेड। जो मैसेज आप सेंड कर रहे हैं end to end encrypted. Encrypted का मतलब यह है कि जो सूचना आप किसी, जो अपने मित्र को भेज रहे हैं या जो आप चैटिंग कर रहे हैं, ये चैटिंग केवल आप दोनों के बीच में ही हो सकती है। जिसको आप भेज रहे हैं वही पढ़ सकता है, आप उसका भेजा हुआ आप पढ़ सकते हैं, बीच में कोई नहीं पढ़ सकता। आपको मैं जानकारी बता दूँ कि ये तो बातें लिख कर आती है उस पर, लेकिन ऐसा होता नहीं है। कहा जाता है कि आज के समय में अगर आप 10 साल पुराना कोई सिम कार्ड लेकर के आज चैटिंग किए होंगे, वो भी चैटिंग निकल करके आ जाता है और वो भी केस आपके सामने निकल के आ जाता है। तो आप निकाला जाता है। जैसे कि अब आपने एक केस सुना होगा, पिछले साल चर्चा में बहुत रहा, सुशांत सिंह राजपूत केस का जो मामला था, उसमें रिया चक्रवर्ती का जो भी मैसेज 2014-13 में जो भी उन्होंने आ, क्या बातें की थी, उन सभी बातों को मोबाइल फोन, सिम कार्ड सब खत्म हो गया था। उसके बावजूद भी सरकार के सामने सारी चीजें आ गई। तो इस सभी जो भी सभी चीज है यह असुरक्षित है, आप इसका कम से कम प्रयोग करें। यह भी कहा जा सकता है कि इसके बिना काम चलना उचित नहीं है। फिर भी हम एक बात बता देना चाहते हैं कि जरूरत जो चीजें हैं, आपसे प्राइवेसी संबंधित जो बातें हैं, जो सूचनाएँ, जो डेटा है, उसको शेयर ना करें। चलिए आज एक नए टॉपिक पर बात कर रहे हैं। नए टॉपिक नहीं है, उसी पर संदर्भ में बात करेंगे जो आजकल के डेट में चल रहा है, और यह उसी प्राइवेसी से संबंधित बात है जो सरकार ने भी इस पर विचार किया कि हमारे देश के लोगों को जो सूचना, जो डेटा है, वो शेयर हो रहा है, इसका गलत और मिसयूज हो सकता है। अब आपको बताते हैं, 25 फरवरी 2021 को सरकार ने सूचना जारी की। 25 फरवरी 2021 को एक सरकार ने एक सूचना जारी की कि सभी सोशल मीडिया को, सोशल मीडिया को कहा जा सकता है कि इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी इंटरमीडिएरी क्या guidelines and digital media ethics को तो कहा जाता है एक रूल, एक रूल उन्होंने बनाया 2021 में, उसी को नोटिफाई किया। सूचना एवं प्रसारण मंत्री रविशंकर प्रसाद ने इस चीज को जारी किया, अपने Twitter अकाउंट में बाकायदे इस चीज को बताया और कहा गया कि सभी सोशल मीडिया वाले जो भी, तो सोशल मीडिया में कौन कौन, Facebook और Twitter को सबको कहा गया कि आप तीन महीने में, तीन महीने में जो आपसे बातें कही जा रही हैं उसको लागू करें, ठीक? नहीं तो भारत सरकार अपने तरफ़ से एक्शन लेगी। सोशल मीडिया से कहा गया, डिजिटल न्यूज़ से कहा गया। डिजिटल न्यूज़ का मतलब जो लोग हम जो जो चीज़ हम लोग कर रहे हैं, अपना सूचना यूट्यूब के माध्यम से या छोटे छोटे स्तरों पर सूचना एक दूसरे को पहुँचा रहे हैं। ओटीटी प्लेटफॉर्म हो गया। ओटीटी प्लेटफॉर्म का मतलब अमेजन हो गया, फ्लिपकार्ट हो गया, इस सब के बारे में। इन्होंने, Bharat Sarkar ने सोशल मीडिया, डिजिटल न्यूज़ और ओटीटी प्लेटफॉर्म को सूचना जारी किया कि आप तीन महीने में बताएँ कि अगर आपके ऊपर आपके ऊपर क्या बातें चल रही, इसके बारे में बात कर रहे हैं। क्या कहा जा रहा है कि intermediary, social media intermediary, social media intermediary का मतलब क्या होता है? कहने का मतलब यह है कि Facebook पर कोई व्यक्ति फ़ोटो फ़ोटो पोस्ट किया पोस्ट किया और जब फ़ोटो पोस्ट करता है तो सोशल मीडिया पर वायरल होता है। हम कह सकते हैं कि Facebook पर वायरल हो रहा है। मान लीजिए कोई व्यक्ति किस पर, हमें कह सकते हैं कि व्हाट्सएप पर किसी व्यक्ति ने कुछ शेयर किया शेयर किया तो वह व्हाट्सएप पे घूम रहा है। कहा जाता है कि धर पकड़ उसी व्यक्ति की होती है जिन्होंने इसका पोस्ट किया होता है। तो कहा जाता है कि सरकार कह रही है, यही सूचना जारी किया कि एक काम करिए, आप जब तीन बातें कही, तीन बातें कही गई, क्या बात कही कि सो, हम अभी बताए हैं कि सोशल मीडिया मीडिया क्या इंटरमीडिएटरी का मतलब होता है कि इसकी ज़िम्मेदारी Facebook का, Twitter का और कह सकते हैं कि यूट्यूब का, इसका किसी का नहीं होगा। क्यों भाई? क्योंकि यह जो पोस्ट कर रहा है ये गलती उसकी है, ये आपका नहीं है। तो कहा जाता है कि इसके अंतर्गत जो भी अन्य लोग हैं उनको पकड़ा जाता है या उनके ऊपर कार्रवाई की जाती है। तो सोशल मीडिया आपका सोशल मीडिया इंटरमीडिएटरी का मतलब यही होगा कि यह जो भी वायरल किया जा रहा है उस व्यक्ति द्वारा आपका कोई इसमें रिस्क नहीं है, आपका इसमें कोई दोष नहीं है। इसके अंतर्गत इसी पे एक्शन लेते हुए सरकार ने कहा कि ऐसा काम करिए कि ये चीजें जो हो रही हैं, जो आप केवल वायरल करने का काम कर रहे हैं, जो पोस्ट करने का काम अन्य लोग कर रहे हैं, तो इसमें आप एक काम करिए कि एक व्यक्ति नियुक्त करे कि वह पता करे कि यह पोस्ट किसने किया है। इतनी बातें समझ में आई। फिर दूसरी बात कहा कि एक ऑफिस बनाइए, प्रत्येक सर्कल में एक स्थान पे एक ऑफिस बनाइए, उसमें एक आदमी को बैठाइए कि ताकि लोगों को अगर किसी पोस्ट से दिक्कत अगर हो रहा है तो उसका आदमी क्लेम करे।
तीसरी बात कि एक अधिकारी बनाएँ कि पूरे अगर आपकी सूचना को मान लीजिए किसी ऑफ़िस में जाया जाए और बताया जाए और बताने के बाद सूचना जब बताया जाए लोगों को तो लोगों को जब सूचना बताई जाए तो हमें कह सकते हैं कि अधिकारी को आप सूचना बताते हैं, जो आपका सर्कल नोडल इसका अधिकारी जो होता है, और वो आपकी बातें सुन नहीं रहा है तो इसकी सुनवाई आप एक बड़े अधिकारी को करें। तो आप एक बड़े अधिकारी को भी क्या करें? चुनाव करें। तो आपसे कहा जा रहा है जो सोशल मीडिया है, इसकी ज़िम्मेदारी आप खुद लें और इस सूचना को जारी किया है। कौन? Bharat Sarkar ने कि तीन महीने के अंदर आप तीनों अधिकारी, तीनों जो भी पद हैं, इस चीज़ को बनाएँ, एक व्यक्ति को बनाएँ, एक सर्कल एरिया बनाएँ मतलब विशेष क्षेत्र, जैसे ब्लॉक वाइज होता है, हम लोग बता देते हैं ब्लॉक वाइज होता है, तहसील के स्तर पे होता है, जिला स्तर पे होता है तो जिला स्तर पे क्या होता है, एक व्यक्ति बना दे, उस व्यक्ति के एक अधिकारी बैठा दे, उस अधिकारी में अगर कोई बात किसी से बताया जा रहा है, जैसे मान लीजिए कोई सूचना, कोई दिक्कत हो रहा है हमको तो हम जाकर अपना कंप्लेन करें उसमें, अगर कंप्लेन हमारा नहीं सुनना है तो इसके लिए एक बड़े अधिकारी के पास जाएँ, आप बड़े अधिकारी का भी चुनाव करें। तो और उन्हें बताया कि पोस्ट किसने डाला, आप बताइए। और आप बताइए, कहा जाता है कि Bharat Sarkar कह रही है कि आप पंद्रह दिन पंद्रह दिन में शिकायत का निपटारण करें, जो भी शिकायत है उस शिकायत का निपटारण पंद्रह दिन में करें और प्रत्येक माह आप क्या काम कर रहे हैं इसका सूचना मुझे दें। तो अगर नहीं ऐसा होता है तो आपको हम सोशल मीडिया इंटरमीडिएटरी से हम बाहर निकाल देंगे। बाहर क्या निकालेंगे, क्या दिक्कतें हो रही हैं और क्या दिक्कतें, हम आपकी ज़िम्मेदारी किसी प्रकार का कोई नहीं लेंगे। अब थोड़ा समझिएगा क्या ज़िम्मेदारी Bharat Sarkar ने लिया है, इसके बारे में भी बात हम करेंगे। इससे सब, इससे पहले हम आपको कुछ डेटा दे देते हैं। भारत में व्हाट्सएप चलाने वाले लोग 5.3 करोड़ लोग हैं, मतलब कहा जाता है कि पांच लाख तीस करोड़ लोग हैं भारत में जो व्हाट्सएप चलाते हैं। आपको बता दें यूट्यूब चलाने वाले लोग लगभग 44 करोड़ है। आपको बता दें Facebook चलाने वाले लोग लगभग 41 करोड़ है। इंस्टाग्राम चलाने वाले लोग लगभग 21 करोड़ हैं और Twitter चलाने वाले लोग एक करोड़ पचहत्तर लाख है, मतलब एक दशमलव सात पांच करोड़ लोग हैं जो Twitter चलाते हैं। अब कहा जाता है कि Bharat Sarkar ने एक एक्ट पारित किया जो IT act, IT act information technology act 17 मई 2002 को 2000 को लाया था, 17 मई सन 2000 को लाया था। और उसमें एक धारा है, धारा नंबर 79, उन्यासी धारा नंबर, कहा जाता है कि अगर कोई भी सोशल मीडिया है, उस पर कोई पोस्ट व्यक्ति डालता है तो पोस्ट जब डालता है तो पोस्ट अब उस व्यक्ति की धरपकड़ होगी। जो मीडिया किसी सूचना को वायरल कर रहा है, उसकी कोई ज़िम्मेदारी नहीं लेती और न लेगी, क्योंकि इसके लिए हमने एक कानून बनाया है, एक नियम बनाया है, इसकी ज़िम्मेदारी हम लेते हैं कि जो भी भारत में सोशल मीडिया काम कर रहा है, उस पर किसी प्रकार का कोई क्लेम नहीं जाएगा। अब थोड़ा समझिएगा, स्थिति यही होती थी कि आपका पोस्ट अपलोड हो रहा है, जो भी गलत है सूचना अपलोड हो रहा है, और आप अगर थाने पे जाएँ तो सरकार इस चीज़ की ज़िम्मेदारी नहीं लेती। और इसके बीच में कहा जाता है कि इस चीज़ का वायरल होने का कहने का मतलब यह है कि इसकी ज़िम्मेदारी कोई नहीं लेता, ठीक, और कोई भी सूचना वायरल हो रहा होता है। आपको बता देते हैं कि Twitter से पूछा गया कि आपने, आप सबको तीन महीने का समय दिया गया, आप अभी तक क्या किए हैं? अधिकारी को जो भी तीन पद था उसको आपने भरा, तीन चीज़ों को जो भी हमने बताया था उसको किया आपने। तो Twitter ने इस बात को कहा कि हम तो ये काम जो करते हैं, जो दिक्कत वाली चीज़ें, जो गलत न्यूज़ है, हम उसके लिए पहले से काम करते आए हैं। तो कहा गया कि पहले से काम करते आए हैं, क्या काम करते आए हैं आप? तो उन्होंने अपने सफ़ाई में एक बात कहा कि हम जब भी कोई गलत सूचना होता है तो हम कहते हैं विस्मय बोधक, हमें कह सकते हैं मैनिपुलेटेड। मैनिपुलेटेड का मतलब होता है कि एक सूचना है क्या, हम उस न्यूज़ पर ये क्या करते हैं, एक न्यूज़ पर हम एक क्या करते हैं, मार्क लगा देते हैं। पहले से ही हमने बताया है, Twitter ने कहा कि पहले से हम ये बात लगाए हैं कि अगर कोई बात गलत है तो हम उस पर पहले से ही मार्क लगा देते हैं, ठीक। तो Bharat Sarkar ने कहा कि यह पर्याप्त नहीं है, जो हमने बात कही इस पे आप विचार करिए। उसके बाद से Facebook से कहा गया, Facebook से कि Facebook अभी ने आपने क्या किया, तो Facebook ने कहा कि हम अभी अभी हम इस पे काम कर रहे हैं और हमको अभी छह माह और समय चाहिए। तो Facebook ने इसके लिए छह माह और समय मांगा और कहा जाता है कि भारत का आत्मनिर्भर भारत के अंतर्गत एक कू ऐप करके आता है, कू ऐप, जो भी वो भी सोशल मीडिया के अंतर्गत आता है, कू ऐप, वह इन तीनों चीजों का काम किया है जो आत्मनिर्भर भारत के अंतर्गत भारतीय अपना स्वदेशी ऐप है। यह इन क्या इस नियम को लागू किया हुआ है। हमने इस छोटे जानकारी में इस चीज को बताने का प्रयास किया। हमने एक बात और बताइए आपको कि आप एक काम करिए, सोशल मीडिया से हमें कहेंगे जो शेयर संबंधी जब तक किसी प्रकार की कोई प्राइवेसी आपके पास है, कोई जानकारी आपके पास है, तो स्वतः आप रखे रहे, सोशल मीडिया पर शेयर ना करें किसी को। अब कोई गलत फोन आ रहा है, कोई गलत मैसेज आ रहा है, कोई गलत सूचना आ रहा है कि आप इतने दिन में करोड़पति हो जाएंगे, इतने दिन में धनी हो जाएंगे, इतना खाते में आपका ट्रांसफर किया जा रहा है, ये सब जानकारी अगर आपको मिल रही है तो आप अपना privacy, PAN card, Aadhaar card, ये सब शेयर ना करें और अपना जो भी प्राइवेसी सूचना है वो किसी को शेयर ना करें। और हमने छोटे से वीडियो में ये सब समझाने का प्रयास किया और इससे संबंधित जो भी बातें आएंगी हम आपको जरूर साझा करेंगे। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।